नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आज बात करेंगे कुछ ऐसे टोकन्स की जो वो कहते हैं आने वाला फ्यूचर या अभी जिसका सबसे ज़्यादा दौर अचानक से निकल के आया है। अब आप शायद समझ गए होंगे डीफाई यानी कि डिसेंट्रलाइज। ये क्या है कि अचानक से निकला। देखिए सब कुछ चल रहा था, एज यूजुअल चल रहा था, सब कुछ वो कहते हैं अपने डर्रे के हिसाब से चल रहा था, लेकिन अचानक से डिमांड बढ़ी और ये डिमांड बढ़ी डीफाई प्रोजेक्ट्स की। क्यों? क्योंकि ये जो सेंट्रलाइजेशन जो था ना अब तक, इन्होंने जो है सब कबाड़ा कर दिया, लोगों का विश्वास उठ गया। किससे? सेंट्रलाइज से, यानी कि सेंट्रलाइज जो अपने एक्सचेंज है। अब तक क्या था, फंड ज़्यादातर लोगों ने कहाँ रखा, अपने सेंट्रलाइज एक्सचेंज। देखिए जो बहुत बड़े-बड़े लोग हैं तो उन्होंने तो अपना ठीक है हार्ड वॉलेट में रखा, भाई उनके पास तो सारी सुविधाएं हैं, वो रख सकते हैं। लेकिन एक जो छोटा इन्वेस्टर था उसने क्या करा था, उसने अपना फंड ज़्यादातर एक्सचेंजों पर ही रखा था। अब मैं आज आपको ये चीज़ क्यों बता रहा हूँ, मैं आपको, आप देख रहे होंगे मेरे बोर्ड पर कुछ टोकन्स के नाम लिखे हुए हैं। आज मैं आपको कुछ ऐसे ही प्रोजेक्ट के नाम बताने वाला हूं जो डीफाई में कहीं ना कहीं आपके लिए अब वो कहते हैं मूव हो रहा है एक तरह से। कई बार होता है ना कि एक साथ मूवमेंट आता है, तो वही चीज़ कुछ मूवमेंट आया। मैंने आपको अभी अपने वीडियो में बताया था सुबह भी कि अभी देखिए, अ, मैंने आपको जो वॉलेट्स के नाम बताए थे उसमें, अ, ट्राउजर और लेजर, इनकी डिमांड इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि इनके जो सप्लायर हैं उन्होंने भी नहीं सोचा था विद इन वन वीक, और एक हफ्ते का ही ये सब ड्रामा है जो आप देख रहे हैं। तो ये डिमांड क्यों बढ़ी? सिर्फ इसीलिए कि लोगों का एक्सचेंजों से विश्वास उठ गया। अब क्या होगा? अब होगा ये, लोग crypto में हैं, crypto में रहेंगे, crypto कहीं नहीं जा रहा है। क्या है कि यहां से ये गंदगी निकल जाएगी, और ये जरूरी भी है जो हमारी आंखों के पीछे था और हमें नहीं पता था। तो अच्छी बात है ये छटनी हो रही है। क्यों? क्योंकि वक्त बदलता है। तो ये एक्सचेंजों का था अब तक, लेकिन कहीं ना कहीं अब एक्सचेंज होगी, वो कहते हैं बैंड बज रही है। सीजे binance का एक आपको शायद याद हो, trust wallet को बाकायदा ट्वीट किया गया trust wallet का नाम लेके, जबकि वो बंदे का खुद का है, उसे क्या जरूरत थी अपनी ही चीज को प्रमोट करने की। क्यों? एक कदम आगे की सोचता है, उसको पता था मूवमेंट अचानक से डिसेंट्रलाइज की तरफ जाएगा, तो उसने जो है सही मौके पे कहते हैं चौका मारा। उसने उसी टाइम पर trust wallet का जो टीडब्ल्यूटी टोकन है, trust wallet को प्रमोट किया, और आपने देखा होगा कि टीडब्ल्यूटी जो उसका टोकन था उसमें कितना अच्छा एक अच्छा सा उछाल आया। क्यों आया? क्योंकि उस सीजे binance को पहले से पता था कि अब मूवमेंट जो है ना वो डिसेंट्रलाइज तरफ हो रहा है, और उसी की वजह हुई कि आपका लेजर और ट्रेजर जो हार्ड वॉलेट हैं उनकी डिमांड इतनी ज़्यादा एक हफ्ते में बढ़ गई कि उनको सप्लाई पूरी देनी भारी पड़ गई। उनको भी अंदाजा नहीं था कि हमारी इतनी ज़्यादा डिमांड आ जाएगी। ये किसकी वजह से हुआ? सब एक्सचेंजों की गलती हुई। अगर ये एक्सचेंज ऐसा न करते तो शायद हमें ये दिन देखने भी ना पड़ते। सब वजह वही है। अब आए दिन आपको एक रोज कुछ ना कुछ सुनने को मिलता है, आज ये हैक हो गया, आज ये डूब गया, आज ये खत्म हो गया। मैंने आपको सुबह मॉर्निंग साढ़े छह बजे वाले वीडियो में भी बताया था, BlockFi अच्छा खासा प्लेटफॉर्म था, खूब अच्छा चल रहा था, अच्छा नाम था, रात ही रात में खत्म। क्यों? ftx के साथ जुड़ा हुआ था। तो ऐसे पता नहीं कितने प्लेटफॉर्म खत्म हो गए। तो ये क्या था, कहीं ना कहीं अंदर खाने इन्होंने सब गंद मचा रखा था। तो अब आपको जो रोज एक कहीं ना कहीं एक न्यूज नेगेटिव सुनने को मिल जाती है कि ये खत्म वो खत्म, तो ये कहीं ना कहीं देखिए crypto से गंदगी की सफाई हो रही है। तो गंदगी की सफाई हो जाएगी तो उसके बाद अच्छा बचेगा, तो उसके बाद आपको एक अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। तो बी पॉजिटिव। देखिए हम क्यों हिम्मत आ रहे हैं, मोस्टली हुआ ये कि जो अभी एंट्री हुई है तो इन लोगों ने बियर मार्केट देखा ही नहीं। असल बात तो ये है, जिन लोगों ने अगर बियर मार्केट देखा होता तो शायद ये वाली प्रॉब्लम्स ना आती। क्यों? वो पहले से देखे होते हैं। जिन लोगों ने 2018 वाला बियर मार्केट अगर देखा है तो देखिए उनको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आ रही। क्यों? वो पहले से झेले हुए हैं, वो एज यूजुअल हैं, उनको तो ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है। क्यों? उन्हें पता है कि ये टाइम ऐसा आता है। तो ये परेशानी भी सबसे ज्यादा उन्हीं के सामने है। एक तो छोटा इन्वेस्टर, दूसरा उसके सामने ये बियर मार्केट। क्यों? उसे मिला कुछ नहीं, उसका चला ज्यादा गया। अब अभी गया नहीं है, लेकिन क्या है कि उसको दिखाई नहीं दे रहा कि यार मेरे पास तो मैंने 1 लाख लगाया था, 30,000 रह गया है या 20,000 रह गया है, तो उसको तो ये दिखाई दे रहा है मेरा 70 से 80% चला गया। लेकिन देखिए वो रिटर्न मिलेगा, थोड़ा सा पॉजिटिव रहिए। क्या है कि गंदगी की सफाई हो रही है। ब्लॉकचेन अडॉप्शन तो सरकारें कर भी रही हैं, ये भी आपको पता है। तो जब ब्लॉकचेन का अडॉप्शन होगा तो cryptocurrency भी रहेगी। cryptocurrency को खत्म करना है तो ब्लॉकचेन को भी आपको खत्म करना पड़ेगा। जब इंटरनेट को आप खत्म नहीं कर पाए तो ब्लॉकचेन को भी खत्म नहीं कर सकते, और वो खत्म नहीं होगा तो crypto भी खत्म नहीं होगा। क्यों? अब ये बहुत आगे तक बात बढ़ चुकी है। आप ये कहो कि यहां खत्म हो जाए सब कुछ, पॉसिबिलिटी नहीं है। तो आप थोड़ा सा पॉजिटिव रहिए, बाकी थोड़ी बहुत ही उतार चढ़ाव आते हैं, बिजनेस है, उसको उसी हिसाब से हैंडल कीजिए। अब आते हैं हम अपने मेन मुद्दे पर। मुद्दा है कि आगे प्रोजेक्ट कौन से। तो कई बार ये होता है ना कि हमारे पास कमेंट आते हैं कि सर कुछ ऐसे प्रोजेक्ट समय से पहले थोड़ा बताया करो। अब देखिए वही चीज है, हो क्या रहा है, डिसेंट्रलाइज की तरफ मूवमेंट हो रहा है, और मूवमेंट हो रहा है तो हमें वैसे प्रोजेक्टों पर भी ध्यान रखना पड़ेगा। पीछे मैंने आपको देखिए वेब 3 का थोड़ा सा जब मूवमेंट हुआ तो मैंने वेब 3 के आपको बाकायदा 3 4 5 वीडियो बना के दिए, उसमें वही प्रोजेक्ट सारे बताए जो वेब 3 में कहीं ना कहीं अपनी पहुंच रखते थे। बीच में मैंने आपको अभी इस टाइम पर देखिए binance की होल्डिंग के जो टोकन्स थे मैंने उनके कई सारे आपको वीडियो बना के दिए। क्यों? मुझे कहीं ना कहीं लगता था कि अगर binance ने पैसा लगा रखा है तो कहीं ना कहीं कुछ तो सोच के लगाया होगा। हम उतना नहीं सोचते, लेकिन binance तो हमसे ज्यादा सोचता है। तो binance के मैंने होल्डिंग के पूरे जितने भी उसकी होल्डिंग थी लगभग मैंने मैंने उसमें आपको सारे वीडियो बना के दिए, और उसमें देखिए बहुत से टोकन वही हैं जो मैं आज आपको बताने वाला हूं। तो अब आप ये देखिए कि कहीं ना कहीं binance बहुत आगे तक की सोच के चलता है।
तो ये भी जानता हूं कि देखिए पैसा तो है नहीं लगाने के लिए, क्यों पैसा तो ऑलरेडी हम लगा के और उसमें <laughs> ठंडा करके छोड़ चुके हैं। अब उसमें कुछ मिले, कहीं से प्रॉफिट मिले, तब तो हम कहीं लगाने के बारे में सोचें। लेकिन देखिए नॉलेज होनी चाहिए। मैं तो कहता हूं भगवान ऊपर वाला आपको जो है अच्छे खासी एक प्रॉफिट दे, उसके बाद आप और इन्वेस्ट करें। तो मेन चीज़ है कि हमें पॉजिटिव रहना चाहिए, पॉजिटिव रहिए और बाकी नॉलेज पूरी होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि जब हमारे पास पैसा हो तब नॉलेज ही ना हो कि पैसा लगाना कहां पर है, तो इसीलिए वो नॉलेज पूरी रखिए। आज मैं आपको वैसे प्रोजेक्ट बताता हूं जो कहीं ना कहीं डीफाई में यानी डिसेंट्रलाइज जो आगे होने वाला है सब कुछ, और लगभग मूवमेंट शुरू हो गया है, तो उसमें वो प्रोजेक्ट कहीं ना कहीं अपनी देखिए अहमियत रखते हैं। और मैंने एक आध का रिव्यू भी, फुल डिटेल रिव्यू भी किया हुआ है, तो वो भी बताऊंगा। तो चलिए पहले प्रोजेक्ट आपको बताता हूं। पहला प्रोजेक्ट मैंने रखा है यूनिस्वैप, यानी कि यूएनआई। मैं इसको थोड़ा सा भी शॉर्ट में ही बताऊंगा, डिटेल में तो रिव्यू देखिए मेरा चल ही रहा है, किसी न किसी टोकन का रोज आ जाता है, तो उसी में कहीं ना कहीं मैं इनको भी कवर कर लूंगा। तो पहले लेता हूं मैं यूएनआई। इसका ऑल टाइम हाई गया था पैंतालीस डॉलर तक, टोटल सप्लाई एक बिलियन है। तो मैंने कोशिश वही रही है कि जिनकी सप्लाई कम है उन्हीं को रखा जाए। क्यों? देखिए जिनकी सप्लाई कम होती है कहीं ना कहीं उनमें मुझे पोटेंशियल ज़्यादा लगता है, कहीं ना कहीं उनके प्राइस बढ़ने के चांस मुझे ज़्यादा लगते हैं, तो इसीलिए मैंने वही टोकन्स रखे हैं जिनकी सप्लाई कम है। तो मैंने बताया ऑल टाइम हाई है इसका पैंतालीस डॉलर तक गया था, सप्लाई एक बिलियन है, सर्कुलेशन में भी सात सौ बासठ बिलियन मिलियन आ चुकी है। तो एक बिलियन में से सात सौ बासठ मिलियन निकल चुकी है, यानी कि हमारे आपके पास आ चुकी है, तो बचा क्या? ज्यादा नहीं माल बचा है। करंट प्राइस इसका छह डॉलर का चल रहा है, तो ये देख लीजिए अभी छह डॉलर का है और ये पैंतालीस डॉलर तक गया था। अगर मैं कहता हूं छह से पैंतालीस डॉलर तक भी चला जाएगा तो भी अपना सबका काम पूरा कर देगा, जो अगर यहां पर कुछ सोचते हैं इसके बारे में। तो ये हो गया हमारा पहला प्रोजेक्ट। दूसरा है dydx। मैंने जब ये सीजे binance ने ये trust wallet का जब नाम लिया था तब मैंने कहा भी था कि इसने trust wallet का ही नाम क्यों लिया, क्योंकि भाई उसका अपना है तो वो तो उसी का प्रचार करेगा, उसी को प्रमोट करेगा। लेकिन मैंने उसके साथ साथ आपको dydx का नाम भी बताया था, मैंने आपको केक बताया था, dydx बताया था और टीडब्ल्यूटी बताया था। उस टाइम पे यही तीन प्रोजेक्ट ऐसे थे जो कुछ थोड़ा सा ऊपर को गए थे, यानी इसका प्राइस इंक्रीज हुआ था। तो dydx भी यहां पर एक, इसमें एक चीज और अच्छी है, dydx में आप फ्यूचर ट्रेडिंग इजीली कर सकते हैं। बहुत से इनमें जो आप फ्यूचर ट्रेडिंग नहीं कर सकते, लेकिन dydx platform ऐसा है जहां पर आपको ट्रेडिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहां पर इजीली ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। ऑल टाइम हाई इसका जो है सत्ताईस दशमलव सात डॉलर तक था, एक बिलियन सप्लाई है इसकी भी, और लगभग पैंसठ मिलियन यानी five, sixty five point five million जो है सर्कुलेशन में आ चुकी है। तो इसमें अभी थोड़ा सा बाकी है, लेकिन ये है कि आ जाएगी जल्दी, उसमें भी जो है जल्दी आ जाएगी। और करंट सप्लाई आपके टू, सॉरी करंट रेट आपका टू पॉइंट थ्री डॉलर का है। तो आप ये देख लीजिए सत्ताईस से और दो पे अभी चल रहा है। तो हम यही मान लेते हैं कि हम ऑल टाइम हाई तक भी अगर ये प्रोजेक्ट पहुंच जाते हैं तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी, काफी अच्छा प्रॉफिट आपको मिल जाएगा।
एफटीएम फैंटम, इस फैंटम का मैंने जो है पूरा डिटेल रिव्यू किया हुआ है, आप ये वाला मेरा वीडियो देख लीजिए, इसमें आपको फैंटम के बारे में पूरी डिटेल मिल जाएगी, क्या है, कैसा है, क्या प्रोजेक्ट है। तो ये वीडियो आप मेरे ही चैनल पर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। ये थंबनेल है। ऑल टाइम हाई इसका लगभग वही साढ़े तीन डॉलर के आसपास, 2.5 बिलियन जो है इसकी टोटल सप्लाई, और सर्कुलेशन में भी पूरी आ चुकी है 2.5 बिलियन, और अभी करंट में 0.018 डॉलर इसका प्राइस चल रहा है। द ग्राफ यानी कि G R T all time high इसका 2.8 डॉलर तक जा चुका है, 10 बिलियन इसकी जो है टोटल सप्लाई है और 6.9 बिलियन सर्कुलेशन में आ चुकी है, और अभी जो इसका प्राइस है वो 0.62 डॉलर का इसका अभी प्राइस चल रहा है। आवे ए ए वी ई, ठीक है, ऑल टाइम हाई इसका जो है छह सौ सड़सठ डॉलर तक जा चुका है, यानी 667 डॉलर तक जा चुका है। टोटल सप्लाई इसकी केवल 16 मिलियन की है, सप्लाई बहुत कम है, 16 मिलियन बस, और सर्कुलेशन में भी 14 मिलियन आ चुकी है, तो माल बचा कुछ नहीं, लगभग सब सर्कुलेशन में ही आप मान के चलें। और अभी करंट में प्राइस का अट्ठावन डॉलर का चल रहा है, जो कहां तक गया था, छह सौ सड़सठ डॉलर तक गया था। तो ये प्रोजेक्ट केवल वो है जो मैंने आपको बताया कि वो कहता है वक्त आता है, वो कहते हैं हर, खैर वो <laughs> बोलना ठीक नहीं है, आप वो कहते हैं ऐसा वर्ड यूज करना ठीक नहीं है, वो आप कर सकते हैं, मैं नहीं कर सकता। तो मेरा सिर्फ मकसद ये है कि समय से पहले आपको आगाह करना, समय से पहले वो चीज़ें आपको बताना। देखिए इन्वेस्ट करना ना करना वो तो 100% डिसीजन आपका है, उसमें मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि देखिए पहले तो हम पहले ही बता रहे हैं कि लॉस में है, दूसरा ये है कि इन्वेस्टमेंट के बारे में अभी शायद कोई सोचता भी नहीं, लेकिन भाई सबकी पोजीशन एक जैसी नहीं होती, कुछ लोगों की पोजीशन अपनी स्ट्रेटेजी होती है फाइनेंशियली सबकी, तो भाई कुछ लोग हो सकते हैं जो इन्वेस्ट करना भी चाहें। तो मेरा सिर्फ यही पर्पज है कि आपको बताया जाए कि आगे किसका दौर अभी आने वाला है। तो जो अभी दौर अभी आएगा बहुत रिसेंटली वो है डीफाई का, यानी कि डिसेंट्रलाइज। तो ऐसे जो प्रोजेक्ट हैं इनमें कहीं ना कहीं अभी इन्वेस्टमेंट आपको एक अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। और मैं कहता हूं अगर हम बुल रन को जो 2024 या 2025 या 26 जब भी आए तो मैं एक मान के चलता हूं अगर मार्केट का सिनेरियो थोड़ा सा अच्छा रहा तो ये आपको ये मान लीजिए 50 एक्स से लेकर 80 एक्स तक तो इजीली आपको प्रॉफिट दे सकते हैं। ये प्रोजेक्ट ऐसे हैं और प्रोजेक्ट ऐसे हैं कि इनका कभी कहते हैं ना खत्म होने वाली पोजीशन नहीं है इनकी, ये प्रोजेक्ट रहेंगे, सबके सब अच्छे प्रोजेक्ट हैं। तो आज का सिर्फ मकसद यही था कि आपको जो ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में बताया जाए जिनका भविष्य आगे आ रहा है। और इस ये आप देख भी रहे हैं कि लोग एक्सचेंजों से फंड निकाल के कहां ले जा रहे हैं, सब के सब अपने हार्ड वॉलेट में लेके जा रहे हैं। अब हार्ड वॉलेट में ले जा रहे हैं या अपने डिसेंट्रलाइज जो प्लेटफॉर्म है वहां पर लेके जा रहे हैं। सेंट्रलाइज को ज्यादातर छोड़ रहे हैं, क्यों? इनकी जो कारगुजारी है, इनके जो कारनामे।
तो भाई वो कहते हैं बहुत दिन बहुत दिन तक ये चीज़ें नहीं चलती। तो वही हुआ इन सेंट्रलाइज एक्सचेंजों के साथ। इन्हें सोचना चाहिए था कि ये क्या कर रहे हैं, लेकिन चलिए जो भी है, जो होता है, देखिए सीधी सी बात है, जो होता है अच्छे के लिए होता है। मैं कहता हूं बहुत अच्छी चीज़ है कि यहां जो है गंद निकल रहा है, जो रह जाएगा अच्छा रह जाएगा, और उसके बाद हमारे पास जो रेगुलेशंस आएंगे वो और ही बढ़िया हो जाएगा, कम से कम सब कुछ फुल प्रूफ एक तरह से हो जाएगा। तो अब इंतजार है रेगुलेशंस का कि वो किस तरीके से आते हैं। मैं अभी और भी जो प्रोजेक्ट हैं उनकी डिटेल भी आपको दूंगा। देखिए परचेज करना ना करना हंड्रेड परसेंट वो आपका डिसीजन है, मैं केवल आपको एक जानकारी दे रहा हूं। अगर अच्छी लगे तो लाइक SUBSCRIBE जरूर कीजिए। कल और मैं आपको कुछ देता हूं, कौन-कौन से टोकन्स जो डिसेंट्रलाइज्ड डीफाई प्रोजेक्ट हैं वो भी बताता हूं। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।